Hello दोस्तों, welcome and welcome back to my channel. I hope you are doing good and very positive. दोस्तों, अगर आपके बाल कम उम्र में सफ़ेद हो रहे हैं, आपको बहुत ज़्यादा सफ़ेद बालों की प्रॉब्लम है, आप अपने सफ़ेद बालों को पूरी तरीके से क्योर करना चाहते हैं तो ये रेमेडी आपके लिए है। इसे कंप्लीट वॉश कीजिएगा और इस्तेमाल में ज़रूर लाइएगा। सबसे पहले दोस्तों, आपको यहाँ पे एक बीटरूट लेना है, मीडियम साइज़ का या फिर बिग साइज़ का बीटरूट लेना है। इसे अच्छे से आपको पील कर लेना है, वॉश कर लेना है। देखिए दोस्तों, बीटरूट में यानी चुकंदर में आपको विटामिन सी भी मिलता है, विटामिन ई और आयरन भी मिलता है, साथ ही साथ इसमें प्रोटीन और मिनरल्स भी पाए जाते हैं। और इसका जो लाल तत्व है यानी कि जो इसका कलर पिगमेंट है वो हमारे बालों के लिए बहुत ज़्यादा अच्छा होता है, हमारे बालों को बहुत डार्कन कलर देता है। साथ ही दोस्तों, मैंने यहाँ पे कच्ची हल्दी का इस्तेमाल किया है। कच्ची हल्दी एक नेचुरल ऐसी एंटीसेप्टिक हर्ब है जो कि स्किन के लिए भी बखूबी इस्तेमाल की जाती है और हमारे बालों के लिए भी। ये हमारे स्कैल्प यानी बालों का जो स्कैल्प है उसको डिटॉक्सीफाई करती है, ऑयल को रिड्यूस करती है और स्कैल्प को बहुत ज़्यादा हेल्दी और स्ट्रॉन्ग बनाती है। आपको क्या करना है, छिलके को अच्छे से पील कर लेना है, वॉश कर लेना है। इसके बाद आपको इसे ग्रेट करना है, यानी कि आप चाहें तो मिक्सी में भी पीस सकते हैं, लेकिन जब मिक्सी में पीसेंगे तो इसमें थोड़ा सा पानी तत्व निकल आता है जो कि हमें नहीं चाहिए। हमें ग्रेट करके जब आप इसे आगे के स्टेप करेंगे तो ग्रेट की हुई चीज़ों के अंदर से जो उसके अर्क हैं, उसके जो गुण हैं, वो बहुत जल्दी रिलीज़ हो जाते हैं और फ़ायदेमंद होते हैं। दोस्तों, चुकंदर हमारे स्किन के लिए भी बहुत ज़्यादा फ़ायदेमंद होती है क्योंकि इसमें विटामिन सी पाया जाता है और एक नेचुरल इसका पिंक कलर भी है जो कि आप चाहे लिप के लिए यूज़ कर रहे हो, चाहे अपने चिक के लिए इस्तेमाल में ला रहे हो या स्किन के लिए इस्तेमाल में ला रहे हो, ओवरऑल ये काफ़ी ज़्यादा फ़ायदेमंद है। ये आपके स्किन के पिगमेंटेशन को भी दूर करती है, डार्क स्पॉट्स को भी दूर करती है। तो अभी यहाँ पे हाफ ही मैंने ग्रेट किया है और आधा ही लेना है, यानी कि आप अगर आप थोड़ा आपके लंबे बाल हैं तो आप पूरा ले लीजिए और छोटा अगर चुकंदर यूज़ करें तो एक पूरा ले लीजिए, लेकिन मेरा जो यहाँ साइज़ था चुकंदर का वो बड़ा था इसलिए मैंने हाफ ही लिया है और अच्छे से इसे ग्रेट कर लिया है। इसके बाद जो हल्दी यहाँ पे रखी हुई उसको भी इसी तरीके से आपको ग्रेट कर लेना है। दोस्तों, चुकंदर और हल्दी दोनों का कॉम्बिनेशन हमारे बालों के लिए बहुत ही सुपर्ब तरीके से काम करता है। बालों की ग्रोथ करना हो, बालों को नरिश करना हो, इसकी स्कैल्प की इलास्टिसिटी को बूस्टअप करना हो, मेलानिन को बढ़ाना हो, जिससे कि आपके बालों में पर्याप्त रूप से पिगमेंट पहुँचे और सफ़ेद बाल की समस्या ख़त्म हो जाए, तो उसके लिए दोनों ही काफ़ी ज़्यादा फ़ायदेमंद होते हैं। इसके अलावा ये आपके बालों को सॉफ्ट स्मूथ भी बनाते हैं। ड्राई हेयर को ये फिर से स्मूथ करने के लिए, सॉफ्ट करने के लिए अच्छे माने जाते हैं। और साथ ही साथ दोस्तों, बालों की अगर ग्रोथ रुक गई है किसी कारणों की वजह से तो उसके लिए भी ये फ़ायदेमंद होते हैं। तो देखिए, मैंने यहाँ पे अच्छे से इसे ग्रेट कर लिया है सारी चीज़ों को। और हल्दी का कलर आप देख सकते हैं, चूँकि नेचुरल है, कच्ची हल्दी है तो स्टेन तो आपके हाथों में आएगा ही।
और इस तरीके से आपको इतना क्वांटिटी में यानी कि हाफ़ चुकंदर और दो मैंने इंच यहाँ पे छोटे छोटे टुकड़े लिए थे कच्ची हल्दी के, इसे अच्छे से ग्रेट कर लिया है। अब आपको इसे ट्रांसफ़र करना है एक अनदर मतलब लोहे के बर्तन में। अभी तक तो हम यहाँ प्लास्टिक यूज़ कर रहे थे, लेकिन अब इसे चूँकि हमें नेक्स्ट स्टेप जो है उसका बॉइलिंग प्रोसेस है तो हम यहाँ पे लोहे की एक कढ़ाई ले लेंगे। अब इसमें और भी चीज़ें आपको इसके साथ साथ ऐड करनी है। सबसे पहले तो यहाँ पे आप देख सकते हैं कढ़ाई में ऑरेंज ऑरेंज सा आपको दिख रहा है किनारे किनारे जो, उसको आपको हटाने की ज़रूरत नहीं है, आप ऐसे ही उसको यूज़ कीजिए क्योंकि जैसे बहुत टाइम तक रखा रहता है बर्तन लोहे का तो किनारे किनारे ऐसे लोहा मतलब ऑरेंज सा हो जाता है, यानी कि एक इसका जो आयरन है वो यहाँ पे इस तरीके से दिखने लगता है, तो उसको छोड़ दीजिए। उसी में आप इस ग्रेट किए हुए चीज़ों को जो चुकंदर और वो है हल्दी है उसको हमने यहाँ पे ऐड कर लिया है। अब आपको दोस्तों यहाँ पे एक छोटा चम्मच आपको यहाँ पे कलौंजी लेना है। कलौंजी जिसे कि मगरे मंगरेल भी कहते हैं और ब्लैक सीड्स के नाम से भी इसे जानते हैं। बालों की ग्रोथ के लिए, बालों की गंजेपन की समस्या को दूर करने के लिए, हेयर ग्रोथ को प्रमोट करने के लिए और बालों को सॉफ्ट स्मूथ करने के लिए, बालों को काला करने के लिए कलौंजी बहुत ही ज़्यादा बेनिफिशियल होती है। इसके साथ दोस्तों आपको यहाँ पे एक छोटा चम्मच लेना है मेथी दाना, जो कि आपके झड़ते टूटते बालों के लिए रामबाण की तरह असर करती है, औषधि से कम नहीं। इसके बाद दोस्तों आपको यहाँ पे ड्राई फॉर्म में आंवला का इस्तेमाल करना है। अगर आपके ड्राई फॉर्म में आंवला आपके पास नहीं है तो आप यहाँ पे दो चम्मच आंवला पाउडर भी ऐड कर सकते हैं, या फिर आप फ्रेश आंवला आपके पास है तो वो भी ऐड कर सकती हैं उसे छोटे छोटे पीसेस में कट करके। इसके बाद दोस्तों आपको यहाँ पे चाय पत्ती का इस्तेमाल करना है। चाय पत्ती तो हर घर में मिलती है, तो जो भी चाय पत्ती आप यूज़ करते हो उस चाय पत्ती का आपको यहाँ पे इस्तेमाल करना है। चाय पत्ती में टैनिन नामक तत्व होता है। चाय पत्ती हेयर ग्रोथ को प्रमोट करने के लिए काफ़ी ज़्यादा अच्छी मानी जाती है, नेचुरल तरीके से बालों को काला करने के लिए अच्छी मानी जाती है और बालों को स्ट्रेंथ देती है, स्ट्रॉन्ग बनाती है, हेल्दी करती है। तो दो चम्मच यहाँ पे चाय पत्ती ली है, इन्हें अच्छे से मिक्स करके अब आपको इसमें ऐड करना है पानी। तो लगभग आपको डेढ़ गिलास पानी इसमें ऐड करना है। अब मैं अपने बालों के अकॉर्डिंग इसमें पानी यूज़ कर रही हूँ। अगर आपके बाल ज़्यादा लंबे हैं तो आप दो या ढाई गिलास, क्योंकि जब हम इसे बॉयल करेंगे तो पानी की क्वांटिटी भी कम होगी, तो इसलिए ध्यान में करके पानी ऐड कीजिएगा कि बाद में पानी आपको कम ना पड़े, ठीक है। तो यहाँ पे अच्छे से पहले सारी चीज़ों को मिक्स कर लिए। अब बढ़ते हैं नेक्स्ट स्टेप, यानी कि हमने इसे बॉइलिंग के लिए रख दिया है। तो धीरे धीरे पहली बार एक जो उबाल आता है वो आ जाए, उसके बाद गैस के फ्लेम को आपको मीडियम कर देना है और इसके बाद आपको इसे तब तक पकाना है जब तक कि पानी की जो क्वांटिटी है वो थोड़ी लेस ना हो जाए।
साथ ही साथ जो चीज़ें इसमें इस्तेमाल में लाई गई हैं वो सॉफ्ट हो जाएं, अपने अर्क को, गुण को, तत्व को इसमें डिज़ोल्व कर दें और कलर को चेंज कर दें। तो इसलिए अच्छे से इसे बॉयल करना है। सो गाइस, अभी आप देख सकते हैं यहाँ पे पानी की क्वांटिटी भी कम हो चुकी है। बाकी सारी चीज़ें अच्छे से यहाँ पे फूल गई हैं, सॉफ्ट हो गई हैं। मेथी दाना देख सकते हैं साइज़ में बड़ा हो गया है और काफ़ी अच्छे तरीके से ये यहाँ पे बॉयल हो चुका है। तो और अब आपको क्या करना है, गैस के फ्लेम को यहाँ पे आपको ऑफ़ कर देना है। और ऑफ़ करने के बाद दोस्तों आपको इसे छोड़ना है ठंडा होने के लिए। कम्प्लीटली ये ठंडा हो जाए तब आपको इसे स्ट्रेन करके यानी कि छान करके एक अनदर बर्तन में निकाल लेना है। तो मैंने यहाँ पे गैस के फ्लेम को कर दिया है ऑफ और इसे हम यहाँ पे छोड़ देते हैं ठंडा होने के लिए। पूरी तरीके से ठंडा हो जाने के बाद आप देख सकते हैं इसका कलर और ज़्यादा चेंज हो चुका है और साथ ही साथ क्वांटिटी भी बढ़िया है, मतलब जितना हमें पैक बनाना है उसके अकॉर्डिंग यहाँ पे डिकॉक्शन हमारा रेडी है। अब देखिए दोस्तों, इस पानी का इस्तेमाल आप कितने तरीके से कर सकते हैं। मैं आपको यहाँ पे दो इसके, अम, बता रही हूँ तरीके। एक तरीका ऐसा है जो कि थोड़ा लॉन्ग टर्म वाला है और एक तरीका ऐसा है जो कि एक पेस्ट वाला है। यानी कि एक तरीका ऐसा बताऊंगी जो कि आप डेली ही इस्तेमाल कर सकते हैं, कोई प्रॉब्लम नहीं है। और एक तरीका ऐसा बताऊंगी जिसे कि आपको हफ्ते में दो बार। तो दोनों में से जो भी आपको पसंद हो उस तरीके को आप अपना सकते हैं और अपने सफ़ेद बालों को प्राकृतिक रूप से काला बना सकते हैं। सबसे पहले हम सारे ही यहाँ पे जितने हमारा जो जूस है उसे हम निकाल लेंगे और अच्छी तरीके से स्क्वीज़ करके दबा करके जितना आपको जूस मिल सके। यहाँ पे आप देख सकते हैं प्रॉपर हमें यहाँ पे जूस मिल चुका है। अब मैं आपको बता रही हूँ वो तरीके जो कि आपको इस्तेमाल में लाने हैं। तो सबसे पहले तरीके के लिए आपको क्या करना है दोस्तों, यहाँ पे एक अनदर बोल में हम इसे ट्रांसफ़र कर लेंगे। तो यहाँ पे एक अनदर मैंने बोल ले लिया है और इसमें हम सबसे पहले इसमें आपको ऐड करना है एक मोस्ट इंपॉर्टेंट पाउडर जो कि मेरी हर एक रेमेडी में होता है और जो कि बालों के लिए फ़ायदेमंद है, वो है कॉफ़ी पाउडर। कॉफ़ी पाउडर बालों को स्ट्रॉन्ग करती है, थिक करने में मदद करती है, बालों को अच्छा सा कलर देती है, साथ ही साथ बालों को सॉफ्ट सिल्की शाइनियर बनाती है। इसके अलावा मेलानिन को भी प्रोड्यूस करती है। तो एक चम्मच आपको यहाँ पे कॉफ़ी पाउडर लेना है। इसके बाद जो यहाँ पे डिकॉक्शन है उसे इस कॉफ़ी पाउडर में ऐड कर देना है, यानी कि डाल देना है। डालने के बाद इसे आपको अच्छे से मिक्स करना है स्पून की हेल्प से, क्योंकि इसमें छोटे बड़े कण होते हैं और उसे घुलना ज़रूरी है। इसलिए हम थोड़ी देर तक इसे दो से एक से दो मिनट आराम से ये ईज़िली यहाँ पे मिक्स हो जाएगी। इसके बाद आपको किसी स्प्रे बॉटल में इसे ट्रांसफ़र कर लेना है। आप चाहें तो ऐसे ही कॉटन की हेल्प से भी इसे लगा सकते हैं, लेकिन स्प्रे बॉटल में डालेंगे तो आपके लिए काफ़ी इजी रहेगा इसे अप्लाई करना। तो यहाँ पे देखिए मैं बार-बार इसे अच्छे से चला रही हूँ ताकि कॉफ़ी जो है पूरी तरीके से इसमें घुल जाए, मिक्स हो जाए।
सो गाइस, इस तरीके की मैंने यहाँ पे बॉटल ले ली है जो कि स्प्रे बॉटल है और पूरा फिल कर दिया है अच्छे से। इसे हम यहाँ पे लिड को टाइटली बंद कर देंगे ताकि ये लूज़ ना हो और इसमें से बाहर ना निकले। अब आपको इसे लगाना कैसे है, देखिए दोस्तों, आप इसे डेली ही लगा सकते हैं, चूँकि इस ये सिर्फ एक लिक्विड डिकोशन है, इसमें कोई ऑयलिंग नहीं की गई है और इस्तेमाल में नहीं लाई है, इसके अंदर इंक्लूडेड नहीं है, सिर्फ पानी है। तो आप चाहें तो इसे डेली ही रात में सोने से पहले थोड़ा-थोड़ा अपने स्कैल्प में, रूट्स में लगा के सो सकते हैं, या फिर आप इसे दो दिन लगाइए और तीसरे दिन शैम्पू कर लीजिए। इस तरीके से आप इसका इस्तेमाल कर सकते हैं, या डेली लगा करके आप वीकेंड में संडे के दिन अपने बालों को वॉश कीजिए, या फिर आप इसे दो दिन लगा करके और तीसरे दिन वॉश कीजिए। तो ये है हमारा फर्स्ट स्टेप जो कि आप हमेशा ही यानी कि डेली कर सकते हैं और बहुत ज़्यादा फ़ायदेमंद ये तरीका है। अब बढ़ते हम सेकेंड स्टेप की तरफ कि एज अ पैक अगर आपको लगाना हो तब आप इस पानी का कैसे इस्तेमाल करेंगे, क्या उस चीज़ में मतलब उस पानी में आपको कौन से ऐसे पाउडर मिलाने हैं जो कि जल्दी से जल्दी इफ़ेक्ट दे आपके बालों को और आपके बालों को काला करने के लिए। तो सेकंड स्टेप के लिए आपको यहाँ पे क्या करना है, एक अनदर आपको यहाँ पे बोल ले लेना है। सबसे पहले जो हम पानी हमारा जो डिकोशन है, इतना डिकोशन हमारा बचा हुआ है, तो इसलिए एक अनदर बोल ले करके आपको इसमें ऐड करना है भृंगराज लीफ पाउडर, जिसे किंग ऑफ हर्ब्स कहा जाता है। भृंगराज हमारे आयुर्वेद में बहुत ज़्यादा ख़ास मान्यता प्राप्त है इसे, क्योंकि बालों की जो भी समस्याएँ होती हैं भृंगराज उसे बहुत ईज़िली क्योर करने में हेल्प करती है और इंस्टेंट ये रिज़ल्ट भी देती है। एक चम्मच आपको यहाँ पे भृंगराज पाउडर लेना है। सेकेंड नंबर पे दोस्तों आपको यहाँ पे ऐड करना है जटामांसी पाउडर। जिन बच्चों के बाल सफ़ेद हो रहे हैं तेज़ी से, टीनेजर्स के बाल सफ़ेद हो रहे हैं, उनको जटामांसी का इस्तेमाल ज़रूर करना चाहिए। एक चम्मच आपको यहाँ पे जटामांसी भी लेना है और इसके बाद दोनों पाउडर्स को आपस में अच्छे से मिक्स कर लीजिए। मिक्स करने के बाद जो हमने यहाँ पे डिकोशन रेडी कर रखा है उसे आप स्टार्टिंग में थोड़ा कम क्वांटिटी में डालेंगे, एक साथ पूरा नहीं डालना है कि जो पैक है वो बहुत ज़्यादा लिक्विड हो जाए, गीला हो जाए, तो इसलिए थोड़ी थोड़े अमाउंट में आपको इस पाउडर जो हमारा डिकोशन है सॉरी पाउडर में ऐड करना है। तो एक बड़े स्पून की हेल्प से मैंने यहाँ पे कम से कम दो चम्मच के करीब इसमें ऐड किया है और इसे अच्छे से मिक्स कर लेंगे। अगर आपको लगता है कि पैक काफ़ी ज़्यादा थिक है तो आप इसमें एक से दो चम्मच और ऐड कर सकते हैं। सो गाइस, मैंने यहाँ पे अच्छे से मिक्स कर लिया है। जटामांसी को किसी भी डिकोशन के साथ हम मिक्स करते हैं तो थोड़ा सा टाइम लगता है, इसलिए थोड़ा टाइम दीजिए, ये अच्छे से मिक्स हो जाता है।
और अब आप इस पेस्ट को अपने स्कैल्प में, हेयर रूट्स में, लेंथ में लगाइए एंड वॉश कर लीजिए। तो दो तरीके मैंने आपके साथ शेयर किए हैं दोस्तों। चाहे तो आप इस पेस्ट का इस्तेमाल हफ्ते में आपको दो बार करना है। इस तरीके से डिकॉक्शन को बना के स्टोर कर सकते हैं, फ्रिज में ख़राब नहीं होगा। आप चाहें तो अभी बाहर भी कर सकते हैं, मौसम ठंडा हो गया है। तो इस तरीके से डिकॉक्शन को ज़्यादा क्वांटिटी में बनाइए और अलग-अलग तरीके से यूज़ कीजिए। यानी कि एज अ अगर आप मास्क बनाना चाहते हैं पेस्ट, तो इस तरीके से आप इसे बना करके हफ्ते में दो बार यूज़ कीजिए। और अगर आप एज अ स्प्रे के तौर पे इसे अपने बालों में लगाना चाहते हैं तो वैसे भी इसका इस्तेमाल कर सकते हैं। और स्प्रे के तौर पे ज़्यादा अच्छा है क्योंकि आप इसे डेली यूज़ कर सकते हैं अपने बालों में। एंड लास्ट आप अपने बालों को शैम्पू कर लीजिए, यानी कि हेयर को वॉश कर लीजिए। तो ये दोनों ही तरीके बहुत ही ज़्यादा यूज़फुल हैं और सबसे ज़्यादा ज़रूरी बात, ये बहुत ज़्यादा बेनिफिशियल है आपके बालों के लिए। सफ़ेद बाल कैसे भी होंगे आपके काले हो जाएंगे, गारंटी है, हंड्रेड एंड टेन परसेंट guarantee है कि आपके बाल काले हो जाएंगे। तो इस तरीके से इसे बनाइए, लगाइए, अपना फीडबैक मेरे साथ शेयर करना बिल्कुल मत भूलिएगा। आशा करती हूँ दोस्तों आज की रेमेडी आपको पसंद आई हो तो प्लीज़ रेमेडी को लाइक एंड वीडियो को शेयर ज़रूर कीजिएगा। चलिए दोस्तों फिर से मिलते हैं एक अनदर न्यू रेमेडी के साथ। तब तक के लिए बाय बाय, टेक केयर, अपना ध्यान रखिए।